गाइस, कैसे हैं आप? I hope अच्छे होंगे। मैं लेकर के आया हूं आज practice set hindi. स्वागत है आपका मेरी वीडियो में। तो शुरू करते हैं आज का practice set. निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दी गई रचना के रचयिता के नाम का चयन कीजिए, उसके नीचे दिए गए चार विकल्पों में से कीजिए। तो पहला क्वेश्चन है हमारा अभ्यास एक का, जो साखी रचना है वो किस कवि की है? रसखान की है, सूरदास की है, कबीरदास की है या तुलसीदास की है? तो आपने उत्तर का चयन कर लिया होगा, तो सही आंसर हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा? साखी के रचयिता कौन थे? तो वो थे सी, कबीरदास। दूसरा है पुष्प की अभिलाषा। पुष्प की अभिलाषा किस कवि की रचना है? माख रामचंद्र शुक्ल की है, माखनलाल चतुर्वेदी की है, दिनकर की है या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की है? तो वह है पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी। किसकी है? माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है पुष्प की अभिलाषा। तीसरा है संदेश रसक किसकी रचना है? अमीर खुसरो की है, उस्मान की है, अब्दुल रहमान की है या रसलीन की है? तो संदेश रसक किसकी है? अब्दुल रहमान की रचना है। किसकी है? अब्दुल रहमान की। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथे का, विनय पत्रिका किसकी रचना है? तुलसीदास की है, कबीरदास की है, सूरदास की है या गुरु नानक की है? तो विनय पत्रिका जो रचना है वो किसकी है हमारी? वो है तुलसीदास की। किसकी? तुलसीदास की। नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्रावली। चित्रावली के जो रचयिता हैं वो कौन है? नूर मोहम्मद है, कुतुबन है या उस्मान है या सेनापति? तो चित्रावली के जो रचयिता हैं वो कौन है? उस्मान। कौन है? उस्मान। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कुटुज। जो कुटुज के लेखक हैं वो कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, जयशंकर प्रसाद हैं या विद्यानिवास मिश्र हैं? तो कुटुज के जो लेखक हैं वो कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है नमक का दरोगा। नमक का जो दरोगा है उसके लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद, जैनेन्द्र कुमार, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या मुंशी प्रेमचंद? तो नमक के दरोगा के जो लेखक हैं वो हैं मुंशी प्रेमचंद। कौन? मुंशी प्रेमचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है रंगभूमि। जो रंगभूमि के लेखक हैं वो कौन है? राजेंद्र यादव, विष्णु प्रभाकर, रामवृक्ष बेनीपुरी या मुंशी प्रेमचंद? तो रंगभूमि के जो लेखक हैं वो कौन है? एक उपन्यास है किसका? मुंशी प्रेमचंद जी का। तो इसके लेखक कौन होंगे? मुंशी प्रेमचंद होंगे। झांसी की रानी, जो झांसी की रानी के रचयिता हैं, जो झांसी की रानी लिखी गई है वो किस कवि ने लिखी है? सुमित्रा कुमारी चौहान, रामधारी सिंह दिनकर, महादेवी वर्मा या रामधारी सिंह दिनकर? तो झांसी की रानी किसने लिखी है? सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत। तो इसका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की है, विष्णु प्रभाकर की है, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की है या विद्यानिवास मिश्र की है? तो ये किसकी है?
इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा विष्णु प्रभाकर। क्या हो जाएगा? विष्णु प्रभाकर। और अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर ने भी लिखी है। विधाएँ चेंज हो सकती है इनकी। अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर और विष्णु प्रभाकर जी दोनों ने लिखी है, ठीक है ना। तो रसिक प्रिया, जो रसिक प्रिया है वो किस कवि की रचना है? तुलसीदास की है, केशव दास की है, सेनापति की है या अग्रदास की है? तो जो रसिक प्रिया है वो किसकी कवि की रचना है? तो वो है किसकी? केशव दास की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, केशव दास की रचना है रसिक प्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिय प्रवास, प्रिय प्रवास किस कवि की रचना है? तो प्रिय प्रवास मैथिली शरण गुप्त की है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की है, महावीर प्रसाद द्विवेदी की है या हरिऔध की है? तो ये किसकी रचना है? प्रिय प्रवास हरिऔध जी की रचना है, जो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। क्या है? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य, खड़ी बोली का, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है वो, है ना। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य जो 1914 में, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है जो 1914 में लिखा गया था। इसमें 1914 में लिखा गया था प्रिय, प्रिय प्रवास जो है, और ये खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है और ये वियोग रस में है। किसमें है? वियोग में, वियोग रस में है ये, वियोग रस में, वियोग रस में है ना, वियोग रस में है ये, वियोग रस में लिखा गया। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। फिर है हमारा प्रिय प्रवास हो गया हरिऔध। तमस किसकी रचना है? तो नागार्जुन की है, राजेंद्र यादव की है या ममता कालिया की है या भीष्म साहनी की। तो तमस जो रचना है वो भीष्म साहनी की है, तो उसका सही आंसर हो जाएगा हमारा, सही आंसर हो जाएगा इसका भीष्म साहनी, डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मेला आंचल, मेला आंचल किस कवि की रचना है? फणीश्वरनाथ रेणु की है, इलाचंद जोशी की है या जैनेन्द्र कुमार की है या रामवृक्ष बेनीपुरी की है? तो मेला आंचल किसकी रचना है? बहुत चर्चित रचना है मेला आंचल, वो है फणीश्वर नाथ रेणु की। किसकी? फणीश्वर नाथ रेणु, फणीश्वर नाथ रेणु की है, जो उन्नीस सौ चौवन में लिखी गई थी। झांझ का पंछी, झांझ का पंछी किस कवि की रचना है? राजेंद्र यादव की है, या डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है या उदय शंकर भट्ट की है या इलाचंद जोशी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा इलाचंद जोशी, सही आंसर हो जाएगा डी। सोलहवें का देखिए, सोलहवें का है शिव शंभू का चिट्ठा, शिव शंभू का चिट्ठा किस कवि की रचना है, किस लेखक की रचना है? बालकृष्ण भट्ट है, भारतेंदु हरिश्चंद्र है, बाल मुकुंद गुप्त है या भारतेंदु हरिश्चंद्र? तो शिव शंभू का चिट्ठा बाल मुकुंद गुप्त की रचना है। किसकी? बाल मुकुंद गुप्त। तो सही आंसर हो जाएगा इसका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ईरावती, ईरावती क्या है? उपन्यास है, और किसका उपन्यास है? प्रेमचंद का, जयशंकर प्रसाद का, विद्यानिवास मिश्र का या हरिप्रसाद द्विवेदी का? तो ये किसका है? ईरावती। ईरावती जो उपन्यास है जयशंकर प्रसाद जी का है, जो अपने आप में अपूर्ण है।
फिर है चिदम्बरा। चिदम्बरा जो है वो किस कवि की रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी की निराला की है, या रामधारी सिंह दिनकर की है, या महादेवी वर्मा की है, या सुमित्रानंदन पंत की है। तो चिदम्बरा किसकी रचना है? चिदम्बरा सुमित्रानंदन पंत की रचना है। चिदम्बरा सुमित्रानंदन पंत की रचना है, जिसे उन्नीस सौ किसमें? उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। कितना? उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था चिदम्बरा पर। किसे? सुमित्रानंदन पंत को। आधे अधूरे, आधे अधूरे किसकी जो रचना है? तो वो जगदीश चंद्र माथुर की है, मोहन राकेश की है, विवेकी राय की है, या विष्णु प्रभाकर की है। तो आधे अधूरे जो रचना है वो किसकी है? मोहन राकेश की है। तो सही आंसर हो जाएगा इसका बी। किसकी है? मोहन राकेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माटी हो गई सोना। माटी हो गई सोना किसकी रचना है ये? विष्णु शाहिनी की है, राजेंद्र यादव की है, विष्णु प्रभाकर की है, या कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की है। तो माटी हो गई सोना किस कवि की रचना है? तो ये है हमारा सही आंसर हो जाएगा इसका डी, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। कौन? कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मृति की रेखाएँ, स्मृति की रेखाएँ, स्मृति की रेखाएँ किस कवि लेखक की रचना है? महादेव वर्मा की, शिवानी की, मैत्री पुष्पा की, या रामवृक्ष बेनीपुरी की। तो स्मृति की रेखाएँ किस कवि की रचना है? तो वो है हमारे महादेवी वर्मा की, महादेवी वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रृंखला की कड़ियाँ, श्रृंखला की कड़ियाँ किस लेखक की रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की है, रामचंद्र शुक्ला की है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है, या महादेवी वर्मा की। तो सही आंसर हो जाएगा इसका महादेवी वर्मा। क्या हो जाएगा? महादेवी वर्मा सही आंसर हो जाएगा इसका बाईस में का डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंतामणि, चिंतामणि किसकी रचना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी की है, डॉक्टर नगेंद्र की है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है, या रामचंद्र शुक्ल की है। तो चिंतामणि जो रचना है वो रामचंद्र शुक्ल की है। चिंतामणि जो रचना है वो रामचंद्र शुक्ल की है। और आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि रामचंद्र जो चिंतामणि लिखी थी रामचंद्र शुक्ल ने, उसके कितने भाग थे। रामचंद्र जो शुक्ल ने चिंतामणि लिखी थी उसके कितने भाग थे वो आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिवेणी, त्रिवेणी जो त्रिवेणी रचना है वो किस कवि की है? जैनेन्द्र कुमार की है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की है, महादेव वर्मा की है, राम रामचंद्र शुक्ल की है। जो त्रिवेणी रचना है वो रामचंद्र शुक्ल ने लिखी है, वो रामचंद्र शुक्ल ने लिखी है। और आपको बता रहा है त्रिवेणी जो रचना है उसमें किन किन कवियों का जिक्र किया गया है। त्रिवेणी रचना में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किन किन कवियों के बारे में बताया है उसके बारे में आपको बताना है कमेंट्स बॉक्स में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवें का, हिंदी साहित्य का आदिकाल जो रचना है वो किसने लिखी है? रामकुमार वर्मा ने लिखी है, शांति प्रिय द्विवेदी ने लिखी है, लल्लू लाल ने लिखी है, या हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखी है। तो हिंदी साहित्य का जो आदिकाल लिखा था वो लिखा था हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो सही आंसर हो जाएगा इसका डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनीता किस लेखक की रचना है? लक्ष्मी नारायण मिश्र की है, ममता कालिया की है, या विवेकी राय की है, या जन जनेंद्र कुमार की है? तो जो सुनीता रचना है वो किसकी है? हमारी जनेंद्र कुमार की है। सही आंसर हो जाएगा इसका डी। क्या? जनेंद्र कुमार। हार की जीत, हार की जो जीत है वो रचना किसकी है? तो हार की जीत जो रचना है वो किसकी है? नागार्जुन की है, सुदर्शन की है, प्रेमचंद की है, या जयशंकर प्रसाद की है? तो हार की जीत जो रचना है वो किसकी है? हार की जीत जो रचना है वो किसकी है? सुदर्शन की है। और हार की जीत जो और रचना है वो प्रेमचंद की भी है बच्चों। किसकी है? प्रेमचंद की भी है। और एक ही और है, किसकी है? एक ही और है, और वो दूसरे कौन है? विशंभरनाथ कौशिक। विशंभरनाथ, विशंभर नाथ, विश्वनाथ कौशिक, कौशिक किसकी है? कौशिक की, विश्वनाथ कौशिक की रचना है। ठीक है ना, ध्यान रखना है। किसकी? सुदर्शन की भी है, प्रेमचंद की भी है और विश्वनाथ कौशिक की भी है। हार की जीत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के फूल, जो अशोक के फूल रचना है वो किस कवि की है? हजारी प्रसाद द्विवेदी की है, फणीश्वरनाथ रेणु की है, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की है, या इलाचंद जोशी की है? तो अशोक के फूल जो रचना लिखी है वो लिखी है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। उनतीसवें का क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी साहित्य का इतिहास किसने लिखा था? रामचंद्र शुक्ल ने लिखा था, डॉक्टर राजेंद्र ने लिखा था, राजेंद्र यादव ने लिखा था, या हजारी प्रसाद द्विवेदी ने? तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास लिखा है, संपूर्ण इतिहास, वो रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी केतकी की कहानी किसने लिखी है? इंसा अल्लाह खां, लल्लूलाल या सदल मिश्र या चंद्रबरदाई? तो रानी की केतकी की कहानी सही आंसर हो जाएगा इसका, रानी केतकी की कहानी बी, इंसा अल्लाह खां। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और मेरी वीडियो पर जो रिक्वायरमेंट आती है असिस्टेंट प्रोफेसर से संबंधित या पीएचडी एडमिशन से, से जानकारी लेने, लेने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे।